सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत जिसको भी पेंशन मिल रही है, अब उनको वर्ष 2024 में ग्यारह सौ पचास रुपए प्रति माह पेंशन मिलेगी। सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत जिस भी पेंशन योजना में, चाहे वो वृद्धावस्था हो या फिर दिव्यांग हो या फिर एकल नारी पेंशन योजना हो, उन सभी को सत्ताईस जून दो हज़ार चौबीस से मुख्यमंत्री के द्वारा अट्ठासी पॉइंट चौवालीस लाख से ज्यादा पेंशनों के खाते में एक हजार अड़तीस पॉइंट पचपन करोड़ रुपए सीधे भेजे जाएंगे। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपके बैंक खाते में पेंशन के ग्यारह सौ पचास रुपए आएंगे या फिर नहीं आएंगे, इसकी सूची जारी हो चुकी है। पेंशन योजना के अंतर्गत आपको कितने महीने की पेंशन दी जा चुकी है, आपके फॉर्म का स्टेटस क्या है, ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं। दोस्तों, जिसको भी ग्यारह सौ पचास रुपए पेंशन दी जाएगी उसकी सूची जारी हो चुकी है। जिसका नाम सूची में होगा वो उन्हीं को ग्यारह सौ पचास रुपए प्रति माह पेंशन दी जाएगी। तो आपके घर परिवार में जिसको भी सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत, चाहे वो दिव्यांग पेंशन योजना हो या फिर वृद्धावस्था पेंशन योजना हो या फिर एकल नारी पेंशन योजना हो, किसी भी प्रकार की सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन मिल रही है, तब उनको ग्यारह सौ पचास रुपए हर महीने पेंशन दी जाएगी और हर साल पंद्रह परसेंट बढ़ी हुई पेंशन दी जाएगी। राजस्थान के मुख्यमंत्री के द्वारा पहली बार अट्ठासी पॉइंट चौवालीस लाख पेंशनों के खाते में ग्यारह सौ पचास ग्यारह सौ पचास रुपए दो महीने की पेंशन भेजी जाएगी, यानी कि अप्रैल दो हज़ार चौबीस और मई दो हज़ार चौबीस के ग्यारह सौ पचास ग्यारह सौ पचास रुपए सीधे भेजे जाएंगे। अब हम आपको बताते हैं कि आप सूची में नाम कैसे चेक कर सकते हैं, साथ ही जो भी पेंशन योजना के लिए पात्र है वो फॉर्म कैसे भर सकते हैं और पात्रता आप ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं। जिस व्यक्ति को सत्ताईस जून को ग्यारह सौ पचास रुपए पेंशन के मिलेंगे, अब उनको इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक हर महीने ग्यारह सौ पचास रुपए पेंशन मिलती रहेगी। तो आप ऑनलाइन चेक कर लें कि आपको ग्यारह सौ पचास रुपए पेंशन मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। तो साथ ही वीडियो को पूरा देखिए, सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना से जुड़ी हुई सारी जानकारी आज आपको इस वीडियो में बताई जाएगी और अपने जिले का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कर देना। यहाँ पर आपको मिलता है सामाजिक सुरक्षा पेंशन लाभार्थी की जानकारी, इस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो सामाजिक सुरक्षा योजना से जुड़े हुए पांच ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के लिए पात्र है या फिर नहीं है, यहाँ से पात्रता चेक कर सकते हैं। साथ ही आपको हर महीने कितने रुपए पेंशन मिल रहे हैं, यहाँ से आप पेंशन का भुगतान चेक कर सकते हैं। साथ ही हमारे गांव में किन किन को सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत हर महीने पेंशन मिल रही है, यहाँ से हम लिस्ट भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ से अपना नाम लिस्ट में जरूर चेक कर लें कि आपको हर महीने ग्यारह सौ पचास रुपए पेंशन के मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे। यहाँ पर आपको तीन नंबर पर क्लिक कर देना है, यानी कि सामाजिक सुरक्षा पेंशन लाभार्थी की जानकारी क्षेत्र में पेंशन लाभार्थी के बारे में जाने, इस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से हमारे सामने लिस्ट आ जाएगी सभी जिलों की। यहाँ पर आपका जो भी जिला है उस जिले के सामने दिया हुआ मिलता है विवरण डिटेल्स, इस पर हमें क्लिक करना होता है। साथ ही हम यहाँ से ये भी चेक कर सकते हैं कि सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत जिले के अनुसार कितने कितने लाभार्थियों को पेंशन दी जा रही है, तो यहाँ से ये डाटा भी चेक कर सकते हैं। एकल नारी पेंशन योजना कितनों को मिल रही है, वर्जन पेंशन योजना कितनों को मिल रही है, दिव्यांग पेंशन योजना कितने लोगों को मिल रही है, यहाँ से हम डिटेल चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपके जिले के सामने मिलता है विवरण या फिर डिटेल्स, इस पर हम क्लिक करेंगे तो इस तरह से हमारे जिले में जितने भी तहसील हैं, ब्लॉक हैं, उनकी लिस्ट आ जाएगी। ब्लॉक के अनुसार यहाँ पर डाटा चेक कर सकते हैं। तो अगर आप ग्रामीण से हैं तो यहाँ पर पंचायत समिति का नाम मिलता है। अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो यहाँ पर आपके शहरी क्षेत्र का नाम मिलता है। तो अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो यहाँ पर अपना क्षेत्र चेक कर लें कि आप रूरल हैं, अर्बन है। उसके बाद में आपका जो भी तहसील है, जो भी आपका ब्लॉक है, उसके ठीक सामने दिया हुआ मिलता है विवरण या फिर डिटेल्स, इस पर हम क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पर जिस भी ब्लॉक या फिर पंचायत समिति की सूची चेक करना चाहते हैं उसके ठीक सामने विवरण या फिर डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में पंचायत समिति में जितने भी ग्राम पंचायत है उन सब की लिस्ट आ जाएगी। अगर आप शहरी क्षेत्र का चेक करना चाहते हैं तो वार्ड की लिस्ट आ जाएगी। तो यहाँ पर हम आपको ग्रामीण लोगों की सूची चेक करके दिखाते हैं कि आप अपने गांव की सूची कैसे चेक कर सकते हैं कि आपके गांव में कितने लोगों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन मिल रही है, साथ ही ग्यारह सौ पचास रुपये पेंशन मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, यहाँ से हम चेक कर सकते हैं। तो अगर आप ग्रामीण से हैं तो यहाँ पर आपकी ग्राम पंचायत का नाम मिलता है और ग्राम पंचायत के नाम के ठीक सामने यहाँ पर आपको मिलता है विवरण डिटेल्स, इस पर हमें क्लिक करना होता है। तो ग्राम पंचायत के सामने विवरण या फिर डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद में उस ग्राम पंचायत में जितने भी गांव जुड़े हुए हैं उन सब गांव का नाम आ जाएगा और उस गांव से कितने लोगों को पेंशन मिल रही है उन सब की संख्या आ जाएगी। हम जिस भी गांव की सूची चेक करना चाहते हैं उस गांव के ठीक सामने यहाँ पर मिलता है विवरण या फिर डिटेल्स, इस पर हमें क्लिक करना होता है। जैसे हम विवरण या फिर डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो उस गांव में कितने लोगों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन मिल रही है यहाँ से लिस्ट चेक कर सकते हैं। साथ ही हर महीने कितने रुपए पेंशन मिल रही है यहाँ से चेक कर सकते हैं। कौन से बैंक खाते में पेंशन मिल रही है यहाँ से चेक कर सकते हैं, अकाउंट नंबर मिल जाएंगे। और साथ ही अगर आपके पास पीपीओ नंबर नहीं है तो यहाँ से आप पीपीओ नंबर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर इस लिस्ट में हमें यह भी मिलता है कि हमें जो सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन मिल रही है वो कौन सी योजना के अंतर्गत पेंशन दी जा रही है, उस पेंशन योजना का नाम मिल जाएगा। ये उदाहरण के तौर पर एकल नारी या फिर वर्जन या फिर दिव्यांग पेंशन योजना, जिस भी पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन मिल रही है यहाँ पर पेंशन योजना का नाम मिलता है। और यहाँ पर लास्ट में मिलता है पेंशन राशि। तो पेंशन राशि में जिसके ग्यारह सौ पचास रुपए लिखे हुए हैं उन सभी को हर महीने अब इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक ग्यारह सौ पचास रुपए प्रति माह पेंशन दी जाएगी। जिसके यहाँ पर पंद्रह सौ रुपए लिखे हुए हैं अब उनको हर महीने पंद्रह सौ रुपए पेंशन मिलेगी। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि आपको हर महीने कितने रुपए पेंशन मिल रही है और बढ़ी हुई पेंशन आपको मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, यहाँ से चेक कर सकते हैं। यानी कि 27 जून 2024 को ग्यारह सौ पचास रुपये पेंशन आपको मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। तो इस तरह से आप लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं कि आपको कितने रुपए पेंशन मिलेगी और कौन से बैंक खाते में मिलेगी। यहाँ पर आपके बैंक खाते के लास्ट के नंबर भी मिल जाते हैं। तो यहाँ से इस तरह से आप अपने पूरे गांव की सूची चेक कर सकते हैं कि आपके गांव में किन किन लोगों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन दी जा रही है। साथ ही इस वीडियो को पूरा देखिए, आपके काम आने वाली जानकारी बता रहे हैं। अब हम आपको बता रहे हैं कि आपको हर महीने पेंशन मिल रही है या फिर नहीं मिल रही है, ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं। सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के इस ऑफिशियल पोर्टल के लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर आपको रिपोर्ट्स पर क्लिक कर देना है, उसके बाद में पेंशनर पेमेंट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में हर महीने जिसका भी हम पेंशन का पेमेंट चेक करना चाहते हैं उसके पीपीओ नंबर यहाँ पर हमें टाइप कर देना है। उसके बाद में यह टेक्स्ट कोड टाइप करेंगे, शो रिपोर्ट्स पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में जिसके भी हमने पीपीओ नंबर टाइप किए हैं उसकी इस तरह से हर महीने की पेंशन भेजी हुई डिटेल आ जाएगी। अब तक आपको कितने महीने की पेंशन मिल चुकी है यहाँ से हम डिटेल चेक कर सकते हैं। और पेंशन वाले के खाते में ग्यारह सौ पचास रुपये पेंशन मिली या फिर नहीं मिली यहाँ से चेक कर सकते हैं। अभी पेंडिंग है, यानी कि पेमेंट अभी पेंडिंग दिखाया गया है अप्रैल मई का। तो दोनों महीने की पेंशन ग्यारह सौ पचास रुपये ग्यारह सौ पचास रुपये सत्ताईस जून दो हज़ार चौबीस को राजस्थान के मुख्यमंत्री श्री भजन लाल शर्मा जी के द्वारा भेजी जाएगी और अट्ठासी लाख से ज़्यादा लाभार्थियों के बैंक खाते में ग्यारह सौ पचास ग्यारह सौ पचास रुपये पेंशन भेजी जाएगी। तो अभी यहाँ पर पेमेंट पेंडिंग दिखाया गया है, इसका मतलब अभी बैंक खाते में रुपए भेजे नहीं गए हैं। सत्ताईस जून दो हज़ार चौबीस को इस पेंशनधारी के बैंक खाते में ग्यारह सौ पचास ग्यारह सौ पचास रुपए यानी कि अप्रैल और मई दोनों महीने की पेंशन आ जाएगी। तो अगर आपको किसी भी पेंशनर का पेमेंट चेक करना हो तो यहाँ से आप इस तरह से पेमेंट चेक कर सकते हैं कि उनको हर महीने पेंशन मिल रही है या फिर नहीं मिल रही है। अब हम आपको बता दें कि सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत किसको पेंशन दी जा रही है, एलिजिबिलिटी क्या है, हम ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको मिलता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इस पर आप क्लिक करके पात्रता चेक कर सकते हैं। जिसकी उम्र पचपन वर्ष है, जो महिला है वो इस पेंशन योजना के लिए पात्र है, और जिसकी उम्र अट्ठावन वर्ष है और पुरुष है तो मुख्यमंत्री वर्जन सम्मान पेंशन योजना के लिए फॉर्म भर सकते हैं। मुख्यमंत्री एकल सम्मान पेंशन योजना के अंतर्गत 18 वर्ष व अधिक आयु की विधवा, तलाकशुदा, परित्यक्ता महिला फॉर्म भर सकती है। मुख्यमंत्री विशेष योग्यजन सम्मान पेंशन योजना में किसी भी आयु का विशेष योग्यजन जिसकी निःशक्तता 40% या उससे अधिक है तो इस मुख्यमंत्री विशेष योग्यजन सम्मान पेंशन योजना के लिए फॉर्म भर सकते हैं। साथ ही परिवार की वार्षिक आय अगर वर्जन है तो अड़तालीस हजार रुपये, अगर एकल नारी पेंशन योजना है तो अड़तालीस हजार रुपये, अगर विशेष योग्यजन है तो साठ हजार रुपये से अधिक नहीं होने चाहिए। वृद्धावस्था पेंशन योजना के अंतर्गत हर महीने ग्यारह सौ पचास रुपये पेंशन दी जा रही है। अगर एकल नारी है और अगर अट्ठारह वर्ष से लेकर पिछहत्तर वर्ष तक की उम्र है तो ग्यारह सौ पचास रुपये पेंशन मिल रही है। अगर पिछहत्तर वर्ष से ज़्यादा उम्र है तो उनको पंद्रह सौ रुपये हर महीने पेंशन मिल रही है।
अगर किसी को दिव्यांग पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन मिल रही है, अगर उम्र पिचहत्तर वर्ष से अधिक है तो उनको बारह सौ पचास रुपये प्रति माह पेंशन दी जा रही है। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जो आयु दी गई है वो आधार कार्ड और जन आधार कार्ड दोनों में आयु होनी चाहिए, तभी आप इन सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजनाओं के लिए पात्र होंगे। अब अगर आप ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं, अगर सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के लिए पात्र हैं तो अपने नज़दीक किसी भी जन सुविधा के अंदर ई मित्र पर जाकर ऑनलाइन फॉर्म भरवाकर हर महीने ग्यारह सौ पचास रुपये पेंशन ले सकते हैं। तो साथियों, आज हमने आपको बताया कि सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत 27 जून 2024 को किस किस को ग्यारह सौ पचास रुपए पेंशन मिलेगी, हम ऑनलाइन सूची कैसे चेक कर सकते हैं। उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी। मिलेंगे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।